पर्बू देवा के निर्देशन में 13 मई 2021 को रादे फिल्म आई थी 110 करोड के बजट में बनी इस फिल्म की कमाई केवल 18.33 करोड हैं यानी 18 करोड के आज पास ये फिल्म सल्मान खान के लाइप की सबसे बड़ी फ्लॉप फिल्म है इस फिल्म में आपको सलमान खान के अलावा जैकी स्रॉप, दिशा पटानी और रंदी भुड़ा दिखेंगे तो अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि सलमान खान की ये फिल्म कैसे बनी थी तो देखिए रादे फिल्म की सूटिंग 80% से जदा मुंबई में हुई थी जो कि एक डिफरेंट डिफरेंट फिल्म स्टूडियो में सूट की गई थी जिसमें से फिल्म का मैक्सिमम पार्ट मुंबई के करजत एंडी स्टूडियो में सूट किया गया था मुंबई के अलवा लखनाव, कलकत्ता, गोवा में भी इस फिल्म के कुछ पार्ट सूट किये गए थे इस फिल्म के डारेक्टर प्रबु देवा हैं जबकि सिनेमाटोग्राफर एयंका बोस हैं इन्होंने अलू अरजुन की फिल्म डीजे के लिए भी काम किया था जो एक हिट फिल्म रही थी तो रादे फिल्म का टाइटल ट्रेड साजिद वाजिद ने बनाया था इस सौंग को सबसे पहले सूट कर लिया गया था यानि की फिल्म की सूटिंग के सबसे पहले वाले सेड्यूल में ये फाडू सॉंग सूट किया गया था जिसे मुझसर खान ने कोरियोग्राफर किया था एंड वही सलमान खान और दिशा पतानी की खूबसूरत जोड़ी आपको इस सॉंग में देखने को मिलेगी लेकिन ये फिल्म जादा नहीं सल पाई और फ्लॉप हो गई